नमस्कार, स्वागत है आपका Bihar Live Now में। मैं Mukesh Chaurasia आपका तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन, स्वागत, वेलकम और खैर मकदम करता हूँ। देखिए, सबसे पहले हम उनहत्तरवीं बीपीएससी में पास सभी अभ्यर्थियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देंगे और उन जो नए अभ्यर्थी जो पास हुए हैं, और ये भी आपको जानकारी दें कि BPSC उनहत्तरवीं का फाइनल Result जो है वो आउट कर दिया गया है और उज्जवल कुमार इसके टॉपर बने हैं, तो वो बहुत बहुत शुभकामनाएं उज्जवल कुमार को। और ये अभी एक डेढ़ घंटे पहले बीपीएससी की उनहत्तरवीं जो फाइनल Result थी उसे घोषित कर दिया गया है। उसका जो परिणाम है, फाइनल Result है, वो आ गया है। और इसमें आपको पूरा डिटेल हम बता दें, जो खबर निकल के सामने आई है कि बिहार लोक सेवा आयोग ने उनहत्तरवीं परीक्षा का फाइनल Result जारी कर दिया है। 475 पदों पर बीपीएससी में Result जारी किया गया है। मुख्य परीक्षा में बारह सौ पंचानवे अभ्यर्थी सफल हुए थे। ये सभी अभ्यर्थी इंटरव्यू में शामिल हुए। बीपीएससी के अनुसार उनहत्तरवीं परीक्षा का अंतिम परिणाम आज जारी कर दिया गया है। आपको बता दें कि इसमें जो टॉपर हैं वो उज्जवल कुमार उपकार हैं, जो कि नंबर वन पर हैं, बिहार में ए, सबसे ऊपर हैं, इनका नाम टॉपर हैं। उसके बाद सेकेंड नंबर पर सर्वेश कुमार हैं, उसके बाद शिवम तिवारी हैं, पवन कुमार हैं, विनीत आनंद हैं, क्रांति कुमारी हैं, संदीप कुमार सिंह हैं, राजन भारती हैं और चंदन कुमार और नीरज कुमार शामिल हैं। ये टॉप टेन अभ्यर्थी हैं जो कि बीपीएससी ने टॉप टेन अभ्यर्थियों की लिस्ट को जारी किया है, जिसमें उज्जवल कुमार उपकार, उज्जवल कुमार उपकार सबसे ऊपर हैं। बीपीएस इन्हें अलॉट किया गया है। इनका रोल नंबर 151968 है। तो अभी जो वेबसाइट पर सर्च भी लोग कर सकते हैं जो पास आउट हुए हैं। उसके बाद सर्वेश कुमार हैं, 298547 इनका रोल नंबर है। बीपीएस इन्हें भी अलॉट किया गया है। वहीं शिवम तिवारी हैं, 130039, इन्हें भी बीपीएस अलॉट किया गया है। पवन कुमार हैं, 152460 रोल है नंबर है इनका, ये भी बीपीएस इनको भी अलॉट किया गया है। Vineet Anand triple one double nine six इनको A R C S allot किया गया है। क्रांति कुमारी जो कि 286470 हैं, वो आर ई वी हैं। और वीपीएस से संदीप कुमार सिंह हैं, राजन भारती हैं। तो 10 नाम जो टॉप टेन है, इनके नाम ये हैं। और देखिए कि इसमें 1200 फाइनल जो अभ्यर्थी थे वो 1295 थे। 1275 लोगों ने इंटरव्यू दिया और उसमें से 475 लोगों को सिलेक्ट किया गया है उनहत्तरवीं BPSC की फाइनल परीक्षा में। आज Result आ गया, सभी को शुभकामनाएँ। और जो बिहार टॉपर हैं उज्जवल कुमार उपकार, उन्हें भी हम बहुत बहुत शुभकामनाएँ देते हैं। और आप उज्जवल हैं, उज्जवल भविष्य हो आपका। और आप सभी जितने भी 475 अभ्यर्थी हैं वो बिहार का नाम रोशन करें और आगे बढ़ते रहें। देखिए, अब एक और ख़बर पर हम नज़र डालेंगे। बिहार में जो सरकारी शिक्षक हैं उन पर गाज गिरने वाली है। जो बहुत सारे आप लोगों ने सुना होगा कि सरकारी शिक्षकों पर लगाम के के पाठक जब एसीएस थे तो उन्होंने बहुत लगाम लगाया था, लेकिन जो सिद्धार्थ साहब हैं इन्होंने सख्ती ज़्यादा नहीं बरती थी, लेकिन अब उनका भी डंडा जो है वो चलने लगा है। और उन्होंने शिक्षकों में जो अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि बिहार में शिक्षकों पर बहुत सारी बातें कही जाती थी कि भाई स्कूल से गायब रहते हैं, आते हैं, हाज़िरी बनाकर चले जाते हैं, अच्छा पढ़ाते नहीं हैं। उन सब पर लगाम लगाने के लिए शिक्षा विभाग ने एक नया निर्णय लिया है और वो निर्णय लगभग एक दिसंबर से वो शुरू हो जाएगा। अब अगर शिक्षक पहले आते हैं, हाजिरी बनाकर चले जाते हैं और उनके जगह पर कोई दूसरा बैठ जाता है आके, तो उनकी अब खैर नहीं है, क्योंकि अब शिक्षा विभाग ने शिक्षकों को दिन में तीन बार हाजिरी बनवाने का निर्णय लिया है। दिन में अब कोई भी सरकारी मास्टर होंगे, सरकारी शिक्षक होंगे, उनको दिन में तीन बार हाजिरी बनानी होगी। अगर हाजिरी नहीं बनाएंगे तो फिर उन पर गाज गिर जाएगी। और देखिए, ये जो प्लानिंग है शिक्षा विभाग की, वो एक दिसंबर से लागू हो सकती है कि जितने भी शिक्षक हैं बिहार के, वो तीन बार हाजिरी बनाएंगे। नई व्यवस्था है, शिक्षकों के विद्यालय से गायब होने पर ऐसी चीज़ें शिक्षा विभाग की तरफ से देखने को मिल रही हैं और एक दिसंबर से इसे लागू करने की पूरी तैयारी चल रही है। तो जो शिक्षक हाजिरी बनाकर चले जाते थे उन पर अब गाज गिर सकती है। वहीं अब टीचरों की मनमानी नहीं चलेगी। अगर शिक्षण कार्यों में या किसी भी जो स्कूल के कार्य हैं उसमें अगर उन्होंने लापरवाही बरती, अगर लापरवाही दिख जाती है तो आप समझ लीजिए कि उनको नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा या फिर ज़िला बदर कर दिया जाएगा। उनके खिलाफ अगर कंप्लेन कर दिया जाता है शिक्षकों के खिलाफ तो नौकरी से भी हाथ धोना पड़ेगा, उनको बर्खास्त कर दिया जाएगा। साथ ही साथ ज़िला बदर भी कर दिया जाएगा, शिक्षा विभाग की तरफ से कहा गया है। और इस ये जो आदेश आए हैं उसके बाद हड़कंप मच गया है पूरे शिक्षा विभाग में, शिक्षकों के बीच में हड़कंप मचा हुआ है। क्योंकि भाई अगर आपके ऊपर शिकायत कर दी जाती है, अगर आप समय से स्कूल नहीं जाते हैं, ठीक से नहीं पढ़ाते हैं और अन्य कोई अनुशासनहीनता करते हैं तो आपको ज़िला बदर कर दिया जाएगा या नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाएगा। ये नई नियमावली जो है वो शिक्षकों के लिए ये दंड प्रावधान निकल के सामने आया है और उसको भी शिक्षा विभाग ने स्पष्ट कर दिया है कि गंभीर गलतियों के लिए किसी भी प्रकार की रियायत नहीं दी जाएगी। संबंधित शिक्षक अपने प्रखंड या जिला बदर की कार्रवाई, इसके लिए लेकिन शिक्षकों को एक मौका दिया गया कि भैया आप पर अगर ये शिकायत है तो आप उसमें अपील कर सकते हैं, शिक्षा विभाग के मुख्यालय में अपील कर सकते हैं। अगर जिला बदर कर दिया गया या फिर बर्खास्तगी की ऐसी कोई बात आ गई तो अपील विभाग के अपर मुख्य सचिव के पास करना होगा और ये पूरे मामले को अपर मुख्य सचिव ही देखेंगे। तो आप समझ लीजिए कि अनु अनुशासनहीनता होती है या टीचर टाइम पे नहीं आते हैं, पढ़ाने में कोताही बरतते हैं, तो उन पर अब बड़ी गाज गिरेगी। के के पाठक ने बहुत सख्ती दिखाई थी, लेकिन जो नए ए सी एस थे सिद्धार्थ साहब, वो बहुत ही नॉर्मल लग रहे थे और लग रहा था कि ये उतना नहीं सख्ती करेंगे, लेकिन अब इनकी सख्ती भी साफ नज़र आने लगी है। ये बड़ी खबर जो कि मैंने हमने आपको बताई शिक्षा विभाग की टीचरों के लिए, टीचरों पर गाज गिर सकती है। वहीं अब बात करते हैं, देखिए पशुपति पारस जो हैं, चिराग पासवान की टेंशन बढ़ सकती है। विधानसभा चुनाव 2025 के पहले चिराग पासवान की टेंशन बढ़ सकती है। पशुपति पारस के इकलौते बेटे ने, जो अलौली विधानसभा है जहां से पशुपति पारस हमेशा लड़ते आ रहे हैं, अभी 28 नवंबर को शहर बन्नी में, जो कि रामविलास पासवान का पैतृक निवास है, वहां पर कार्यकर्ताओं को पहुंचने की अपील की है। वहां पर एक बड़ी सभा करने जा रहे हैं जो राष्ट्रीय लोजपा के पशुपति पारस के एकलौते पुत्र हैं यशराज उर्फ मुस्कान पासवान ने रविवार को एक बड़ी बैठक की है अलौली में। और अलौली में 28 नवंबर को 28 नवंबर को आपको बता दें कि शहरबन्नी में ये कार्यक्रम जो पुण्यतिथि है स्वर्गीय रामविलास पासवान पूर्व केंद्रीय मंत्री की, वहाँ पर आने के लिए पूरी तरह से गांव-गांव में जाकर निमंत्रण दे रहे हैं। सोमवार को यशराज ने अलौली विधानसभा क्षेत्र के चातर में से आमंत्रण की शुरुआत की है और कहा है कि स्थापना दिवस समारोह के बाद अलौली विधानसभा के क्षेत्र में उस दिन <coughs> स्थापना दिवस भी है और साथ ही साथ जो रामविलास पासवान है, रामविलास पासवान की मौत के बाद लोजपा जो लोक जनशक्ति पार्टी थी वो दो फार में बंट गई थी, चाचा भतीजे में लड़ाई हो गई थी, वो आप लोगों को पता ही है। चिराग पासवान और पशुपति पारस जो चाचा हैं चिराग पासवान के, इन दोनों में लड़ाई हुई। उसके बाद राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी जो कि पशुपति पारस ने बना ली और लोजपा रामविलास जो चिराग पासवान ने बना ली, तो दो पार्टियां बन गई हैं। और अलौली विधानसभा सीट से जो पशुपति पारस हैं राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, वो हमेशा चुनाव जीतते आ रहे हैं और पारंपरिक सीट जो है वो अलौली विधानसभा क्षेत्र में उनकी है। तो शहरबन्नी में जो रामविलास पासवान का पैतृक निवास है, वहाँ बड़ा कार्यक्रम करने की तैयारी जो कि कर रहे हैं यशराज, जो कि इनके सुपुत्र हैं पशुपति पारस के। और ये आप समझ लीजिए ये बड़ी राजनीति है जिसमें कि कहीं ना कहीं चिराग पासवान को टेंशन हो जाएगी। तो ये एक बड़ी खबर निकल के सामने आई है चिराग पासवान के लिए। चिराग पासवान 2020 में चिराग पासवान ने जेडीयू के लिए एक अहम भूमिका निभाई थी। जेडीयू की सीटें कम हो गई थी। चिराग पासवान ने जेडीयू की सीट पर अपने उम्मीदवार, लोजपा के उम्मीदवार को खड़ा कर दिया था, जिससे कई सीटें जेडीयू को नुकसान हो गई थी। तो इस बार वो चैन से नहीं बैठने वाले हैं क्योंकि चाचा भतीजा में फिर से टनाटनी हो गई है। ये आपको बता रहे हैं, ये बड़ी खबर है 2025 के विधानसभा की बात करें तो देखिए विधानसभा, बिहार विधानसभा में शीतकालीन सत्र चल रहा है, तो शीतकालीन सत्र में भी बवाल हुआ है। शीतकालीन सत्र जो कि कल से आज दूसरा दिन है, दूसरे दिन अब देखिए कि आरक्षण के मुद्दे पर और शिक्षकों के मुद्दे पर यहाँ पर आज बिहार विधानसभा में बवाल हुआ है। पैंसठ प्रतिशत आरक्षण, पैंसठ प्रतिशत आरक्षण की मांग जो कि तेजस्वी यादव राष्ट्रीय जनता दल कर रही है, उस मांग को लेकर आज विधानसभा में भारी बवाल देखा गया और फिर से एक बार तेजस्वी यादव ने, जो नेता प्रतिपक्ष हैं, राजद जो मुख्य विपक्षी पार्टी है बिहार की, वो जमकर हंगामा हुआ और वॉकआउट कर दिया उन्होंने, जिसके बाद समझ लीजिए कि आरक्षण के मुद्दे पर जो तेजस्वी यादव का कहना है कि पैंसठ प्रतिशत आरक्षण की सीमा को लागू किया जाए और इससे बिहार में 16 प्रतिशत जो है वो बिहार वासियों को आरक्षण का घाटा हो रहा है। तो आरक्षण की लड़ाई अब तो चुनाव नज़दीक है, 2025 का चुनाव है जो कि अब बहुत ही नज़दीक आ चुका है और राजनीतिक बयानबाजी अब शुरू हो जाएगी। एक बयान जो कि जो केंद्रीय मंत्री हैं, पंचायती राज मंत्री ललन सिंह, उनका बयान भी अभी खूब सुर्खियों में चल रहा है। ललन सिंह ने मुजफ्फरपुर में ही एक कार्यक्रम के दौरान अपने कार्यकर्ताओं के जदयू की एक बैठक थी, उसी में कह दिया कि मुस्लिम हमें अल्पसंख्यक जो हैं वो वोट नहीं करते हैं। और वहाँ पर कई मुस्लिम नेता भी बैठे हुए थे, तो उनको भी कहा कि आप हमें मतलब गफलत में मत रखें, मुस्लिम हमें अल्पसंख्यक वोट नहीं करते हैं, जबकि नीतीश कुमार और हमारी सरकार मुस्लिमों के लिए बहुत कुछ करती है, लेकिन मुस्लिम हमें वोट नहीं करते हैं। जो जदयू में मुस्लिम नेता हैं, जदयू के जो मुस्लिम कार्यकर्ता हैं, उनमें खासा निराशा है इस चीज़ को लेकर और आक्रोशित हैं लोग कि ललन सिंह जो कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके हैं, साथ ही साथ अभी केंद्रीय मंत्री हैं और जनता दल यूनाइटेड के एक मजबूत हाथ के रूप में देखे जाते हैं, साथ ही साथ नीतीश कुमार के बहुत करीबी माने जाते हैं ललन सिंह, और उनकी तरफ से ये बड़ा बयान जो आया है कि अल्पसंख्यक नीतीश को वोट नहीं करते हैं, ये कहीं ना कहीं जो भी नीतीश कुमार का जहाँ तक मानना है, उनका कहना है कि 10-15 प्रतिशत जो मुस्लिम है वो हमें वोट करते हैं, तो उसका कहीं ना कहीं आक्रोश जो है वो देखने को अल्पसंख्यक समुदाय में मिल रहा है, जो जदयू के मुस्लिम नेता हैं उनमें मिल रहा है। जब उनका बयान सामने आया और मुजफ्फरपुर में ही उन्होंने ये बड़ा बयान दिया कि अल्पसंख्यक हमें वोट नहीं करते हैं। तो देखिए, अभी जो चार सीटों पर उपचुनाव हुए, जिसमें कि तरारी, रामगढ़, इमामगंज और बेलागंज, इनमें एनडीए के प्रत्याशियों की भारी जीत हुई है। तो मुस्लिमों का ये कहना है, अल्पसंख्यकों का कहना है कि जैसे बेलागंज का इलाका है, तो बेलागंज में अगर मुस्लिमों ने एनडीए को वोट नहीं दिया, जेडीयू को वोट नहीं दिया, तो वो सीट कैसे निकली और आरजेडी कैसे हार गई। तो ये बड़ी बात हो जाती है। ख़ास तौर पर अगर नीतीश कुमार की बात करें तो आपने देखा होगा, सभी ने देखा कि तस्वीरें निकल के सामने आती है जब नीतीश कुमार चादर भी चढ़ाते हैं, मज़ार पर जाते हैं, दरगाह पर जाते हैं और मुस्लिमों के साथ, अल्पसंख्यकों के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं, मिला कर रखते हैं। समाजवादी नेता के रूप में उनकी एक बिहार में छवि है और ऐसा माना जाता है, जो जानकार कहना है और हमने कई बार इन चीज़ों को नोटिस किया है कि अगर मान लीजिए नीतीश कुमार एनडीए में आते हैं तो फिर एनडीए को भी उसका वोट प्रतिशत जो है वो ख़ास तौर पर बढ़ता है। अगर ओबीसी समाज में हो या कुछ मुस्लिम अल्पसंख्यक समाज में हो तो उसमें उनका जो वोट प्रतिशत है वो बढ़ता है। ख़ास तौर पर नीतीश कुमार को कुर्मी, कुशवाहा और मुस्लिम वोटों के लिए बिहार में अगर आप बात कहें तो वो जाना जाता है। और फिर दलित, महादलित जो बनाया गया है तो उनके भी वोटर नीतीश कुमार को और जेडीयू को वोट करते हैं। तो ये बयान जो है, अब इस पर मुख्यमंत्री का क्या रिएक्शन होता है, इस पर मुख्यमंत्री क्या आगे कहते हैं, ये तो देखने वाली बात होगी। हालांकि अभी तक जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने इसको स्पष्ट नहीं किया है, लेकिन ललन सिंह अपने बयान पर कायम है। उनका कहना है कि हम अपने बयान पर कायम है और हमारा बयान वही रहेगा। तो बिहार की राजनीति में अभी देखिए एक और नई पार्टी जो कि जो राजनीतिक सलाहकार प्रशांत किशोर थे, और प्रशांत किशोर ने अपनी एक पार्टी एक महीने पहले बनी है, जनसुराज। जो जनसुराज पहले संगठन था, अब वो पार्टी बनी है और पार्टी बनने के पहले महीने में उन्होंने चार सीटों पर, जो बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव हुए, वहाँ से जनसुराज ने लड़ा और वहाँ उनके कैंडिडेट लड़े। हालांकि दो सीट पर अगर आप देखें तो वहाँ पर जनसुराज के जो कैंडिडेट हैं उन्होंने राष्ट्रीय जनता दल के कैंडिडेट को हराने का काम किया और तीन सीटों पर जनसुराज के कैंडिडेट की ज़मानत जब्त हो गई। मतलब ज़मानत जब्त जब होती है, जो कुल वोट प्रतिशत होता है, कुल वोटिंग होती है, उसका जो छठा हिस्सा होता है, अगर वो नहीं आता है तो जैसे सौ में छठा हिस्सा जो सौ का होगा मान लीजिए, तो वो अगर नहीं आएगा तो आपकी ज़मानत जब्त हो जाएगी। मतलब सौ में बीस वोट आपको मिलने चाहिए, तब आप ज़मानत बचा पाएंगे। ये बात अभी इस चुनाव में, मतलब कि किसी भी चुनाव में आपको देखने को मिलेगी। ज़मानत ज़ब्त इसी को कहते हैं। और जो टिकट, जो नामांकन फॉर्म ख़रीदा जाता है उसकी कीमत जो है वो सरकार के पास ही, चुनाव आयोग के पास ही जमा हो जाती है, वो वापस नहीं मिलती है। उसी को कहते हैं ज़मानत ज़ब्त होना। अब देखिए, अभी तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के चुनाव हैं। तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के चुनाव होने हैं, जो कि तिरहुत क्षेत्र में एमएलसी का चुनाव है, ग्रेजुएट एमएलसी का चुनाव है। और ग्रेजुएट जो होते हैं वो इसमें वोट करते हैं। पहले वोटरों की लिस्ट बनाई जाती है और जितने भी प्रत्याशी हैं, इस बार 18 प्रत्याशियों ने नामांकन किया था। एक प्रत्याशी जो राजेश कुमार रोशन थे उनकी मौत हो गई, फिर भी लिस्ट में अभी 18 प्रत्याशी ही हैं और लेकिन 17 उसमें ज़िंदा प्रत्याशी हैं और एक प्रत्याशी जिनकी मौत हो गई है, राजेश कुमार रोशन, वो हैं। 18 प्रत्याशी इस बार मैदान में हैं और मैदान में अपनी अपनी भूमिका को लेकर आए हैं। सबका अपना अपना दावा है, सबका अपना अपना कहना है कि हम जीतेंगे। इसकी जो प्रक्रिया होती है, जो प्रथम वरीयता की हम बात करते हैं, इसमें आप अगर वोटर हैं तो आप 18 में 18 कैंडिडेट को वोट कर सकते हैं। और ख़ास तौर पर अगर दो तीन लोगों को वोट करते हैं लोग, प्रथम वरीयता, द्वितीय वरीयता और तृतीय वरीयता, इन सब की जो वोटिंग होती है। अब प्रथम वरीयता के वोटर कैसे जीतते हैं? अगर मान लीजिए कि दस हज़ार वोट पड़े हैं तो कुल दस हज़ार वोट पड़े हैं, जिनको पाँच हज़ार एक वोट आ जाएगा वो प्रथम वरीयता में जीत कर और एमएलसी बन जाएंगे। वो प्रथम वरीयता में ही वो कहानी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन अगर सभी जितने भी कैंडिडेट हैं उनको नहीं आता है वोट, पाँच हज़ार वोट नहीं आता है, तो फिर दिक्कत होगी। चार हज़ार किसी को आ गया, किसी को साढ़े तीन हज़ार आ गया, तो वैसे प्रत्याशी जो हैं वो मैदान में आ, दूसरी वरीयता में आ जाते हैं और दूसरी वरीयता की फिर गिनती होती है और फिर उन आ, उनको उस तरीके से वोट किया जाता है। तो ये जो क्रिटिकल थोड़ा सा चुनाव माना जाता है, तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र का जो चुनाव होता है वो थोड़ा सा अलग माना जाता है और इसको इसकी जो प्रक्रिया है वो आम चुनाव से अलग होती है। इसीलिए अगर आप देखेंगे कि आम चुनाव की अगर हम बात करते हैं तो आम चुनाव जो कि आम लोग देते हैं, इस चुनाव में वोटर भी पहले बना लिए जाते हैं, वोटर की लिस्ट क्लियर हो जाती है, उसके बाद फिर डेट निकलता है चुनाव का, फिर चुनाव होता है और फिर इस बार पाँच दिसंबर को तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव होने हैं। एनडीए की तरफ से अभिषेक झा उम्मीदवार हैं। वहीं अगर इंडिया अलायंस की बात करें तो इंडिया अलायंस की तरफ से गोपी किशन उम्मीदवार हैं। जन सुराज जो कि नई पार्टी बनी है, उसने भी अपने उम्मीदवार की घोषणा की, उनके भी उम्मीदवार लड़ रहे हैं और सबसे आखिर में उन्होंने उम्मीदवार उतारा डॉक्टर विनायक गौतम, जो कि मुजफ्फरपुर के चर्चित डॉक्टर हैं, उन वो भी जनसुराज से खड़े हैं। वहीं कई उम्मीदवार हैं, संजीव भूषण हैं, राकेश रोशन हैं और ऐसे 18 उम्मीदवार हैं जो कि मैदान में हैं और सभी अपनी अपनी जीत का दावा ठोक रहे हैं। अभी देखिए कि जो देवेश चंद्र ठाकुर हैं, जो कि जेडीयू से एमएलसी लगातार 22 सालों से एमएलसी रहे और जब वो सीतामढ़ी के सांसद बन गए तो ये सीट जो है एमएलसी की तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र की वो खाली हो गई और क्योंकि देवेश चंद्र ठाकुर सीतामढ़ी के सांसद चुन लिए गए अभी 2024 के चुनाव में। उसके बाद ये सीट खाली हो जाती है और उसी सीट पर उपचुनाव अभी हो रहे हैं जो कि अभी पाँच दिसंबर को होना है। तो ये अभी जो चीज़ है वो ये चुनाव जब होगा तो इसमें एक और अग्नि परीक्षा जो है वो आरजेडी को और ख़ास तौर पर जन सुराज को देखना होगा, क्योंकि आरजेडी जो उपचुनाव हुए हैं, जो आरजेडी का कहना था, इसराइल मंसूरी जो कि पूर्व मंत्री हैं, उनका कहना था कि भाई जो उपचुनाव होते हैं वो सरकार का चुनाव होता है, सरकार अपना पूरा दमखम लगा देती है और अगर उपचुनाव में सरकार की पार्टी की हार हो जाती है, उनके कैंडिडेट्स की हार हो जाती है, तो ये बहुत शर्मनाक बात हो जाती है। और लोगों के अंदर या फिर पार्टी को ये कहना, विपक्षी पार्टियों को ये एक मौका मिल जाता है कि भाई आपके सरकार में लोग आपसे नाराज़ हैं, इसीलिए आपको हरा दिया। इसीलिए सरकार तो कोशिश करती है। और ये जो अभी जो चुनाव होने वाले हैं तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के, ये भी उपचुनाव ही हैं। तो इसमें देखिए जनसुराज ने भी कैंडिडेट उतारा है और इस बार पूरी मजबूती के साथ इंडिया अलायंस भी चुनाव लड़ रही है, गोपी किशन उसके उम्मीदवार हैं। तो इस बार ये बड़ा रोमांचकारी संघर्ष है और बड़ा आ, मतलब अच्छा इस बार लग रहा है कि तिरहुत का चुनाव जो हो रहा है स्नातक का, वो दिख रहा है। पहले नहीं दिखता था क्योंकि कंपटीटर नहीं होते थे, कैंडिडेट्स नहीं होते थे, बहुत कम कैंडिडेट होते थे, इतना चुनाव में प्रचार प्रसार नहीं होता था, सड़क पर नहीं दिखती थी ये चुनाव। तो इस बार सड़क पर ये चुनाव दिख रही है और आप लोग भी इन चीज़ों को महसूस कर रहे होंगे। तो अभी तक, आज तक ये जो बिहार की परिस्थिति आज के डेट में, और एक बात और आपको बता दें कि 48 घंटे के अंदर जो मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि 48 घंटे के बाद बिहार का पारा और गिरेगा, ठंड बढ़ेगी। तो बिहार का पारा और गिरने वाला है, ठंड बढ़ने वाली है। हल्की ठंड अभी महसूस होती है, लेकिन कोहरा भी आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा सुबह में और देर रात में देखने को मिलता है। तो 48 घंटे बाद इसमें और वृद्धि होगी और ठंड का आगाज़ पूरी तरह से हो जाएगा। हालांकि ये जो नवंबर का महीना है उसमें ठंड तो आ ही जाती है और दिसंबर में पूरी तरह से ठंड होती है, तो वो हमें आपको महसूस होगा। इसीलिए और हम गुजारिश करना चाहेंगे, अपील करना चाहेंगे आप लोगों से कि जो भी रात में ट्रैवल करना हमेशा जैसे गर्मियों में हम करते हैं तो उसको अवॉइड करें। साथ ही साथ जो सुबह में अर्ली मॉर्निंग भी ट्रैवल करना अवॉइड करें, बाहर गाड़ी से ना जाएं। अगर ट्रैवल बहुत ज़रूरी है तभी जाएं, लेकिन अवॉइड करें देर रात और अर्ली मॉर्निंग के ट्रैवल को अवॉइड करें, क्योंकि कोहरे की वजह से एक्सीडेंट होते हैं और उसमें दुर्घटनाएं हो सकती हैं। और ठंड में बच के रहें। देखिए मैंने भी हाफ जैकेट निकाल लिया है और हाफ जैकेट पहन कर चले तो देर रात आने जाने में लेट हो जाती है, जिससे ठंड से हम बचे रहेंगे और जुड़ते रहें। रोज़ हमारी और आपकी मुलाकात होती रहेगी और हम और आप करेंगे बिहार की बात। तब तक मुझे Mukesh Chaurasia को दीजिए इजाज़त। नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि, शब्बा खैर, बाय बाय।